स्वागत है आप सभी का एक और वीडियो में। तो दोस्तों देखिए, विंडो एसी सर्विस करना जो इन्वर्टर एसी है, विंडो एसी इन्वर्टर में, ठीक है। तो इसकी सर्विस कैसे करनी चाहिए, इसके पीसीबी को कैसे कवर करके अच्छी तरीके से मतलब इसकी सर्विस करेंगे, यही बताऊंगा इस वीडियो में। वीडियो को पूरा देखिए आखिरी तक, ठीक है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, मैंने निकाल लिया और इसका जो पीसीबी है इन्वर्टर वाला वो देख सकते हैं कहाँ पर है, ये रहा पीसीबी, देख सकते हैं ऊपर में। और नीचे का मैं दिखाता हूँ, ये देख सकते हैं यहाँ पे पूरा अच्छे तरीके से कवर कर रखा है इन्होंने, पर फिर भी इसको किस तरह से करना है सर्विस विंडो एसी को, जिसकी वजह से इसका पीसीबी ख़राब ना हो पाए। क्योंकि दोस्तों पीसीबी ख़राब हो जाएगा तो बहुत खर्चा आ जाएगा, आपको पता ही है कितना महंगा एसी है। यानी पीसीबी जो इसका रिपेयरिंग का कॉस्ट कितना आता है आपको पता ही है कितना ज़्यादा। इधर से मैं दिखा देता हूँ, देख सकते हैं इसका कंप्रेसर हौला, ये एसी मतलब काफ़ी हौला है और इसका कंप्रेसर भी काफ़ी हौला है, जिसकी वजह से दोस्तों ये काफ़ी अच्छा एसी है। बट इसकी सर्विस किस तरह से करना है यही बताऊंगा। तो चलिए इसके मैं पीसीबी खोलता हूं सबसे पहले और फिर मैं आपको बताता हूं। तो इसमें चार पेज लगा हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो इस पीसीबी को मैं बाहर निकाल लूँगा। उसके बाद क्या करूँगा, इसको मैं कवर कर दूँगा पन्नी से। तो देखिए खुल गया ये, और इसका पीसीबी देखिए दोस्तों ये रहा। काफ़ी मतलब बेस्ट तरीके से दोस्तों बनाया है इसका पीसीबी इन्वर्टर वाला। तो इसकी सर्विस करना है मुझे, तो पहले सबसे पहले तो इसमें मैं पन्नी लगा दूंगा। देख सकते हैं इसमें दो जैक है जो कि अंदर पीसीबी में गया, पर मैं निकालूंगा नहीं पूरा पीसीबी। इसको इसी प्रकार से दोस्तों मैं पन्नी लगा दूंगा इसमें। देखिए ये वोल्टास कंपनी का है, ठीक है। इसमें आर बत्तीस गैस है और मतलब इसमें आठ सौ ग्राम गैस पड़ती है, तो इसमें बत्तीस नंबर गैस पड़ेगी, ठीक है। और इसमें देखिए दोस्तों जो पीसीबी साइड है, जो ब्लोअर के पास जो पीसीबी होता है उस पर क्या है, मैं हथौड़ी लगा लिया हूँ, जिसकी वजह से वो ऊंचा रहेगा, ठीक है। और देख सकते हैं यहाँ पे पन्नी लगा लिया हूँ मैं इन्वर्टर पीसीबी में। पन्नी लगाने के बाद दोस्तों मैं इसको अच्छी तरीके से सर्विस करूँगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया है कि ये एक पीसीबी वाला जो ब्लोअर के पास था उसको मतलब मैं पन्नी सॉरी हथौड़ी लगाया हूँ और दूसरा पन्नी लगाया हूँ इन्वर्टर पीसीबी में, और ये इसी जेट पंप से मैं सर्विस करूँगा, ठीक है। काचर का है और ये पलक इधर लगा दिया मैंने, तो पलक लग चुका है दोस्तों। अब इसकी सर्विस हो रही है, देख सकते हैं यहाँ पे। और दोस्तों देख सकते हैं मैंने हथौड़ी किस तरह से लगाया है, ठीक है। इधर से ऊंचा रहेगा तो पानी पीसीबी में नहीं घुसेगा, ठीक है। ऊपर से पन्नी लगा दिया इन्वर्टर वाला पीसीबी में, ठीक है। दो पीसीबी लग चुका है इसमें इन्वर्टर में, तो दोनों में पन्नी लगा दिया, एक को दोस्तों हथौड़ी से उठा उठा दिया है, ठीक है। तो इसको मैं चारों तरफ से इसको अच्छी तरीके से क्लीनिंग कर दूंगा। क्या होगा दोस्तों, पानी से पीसीबी में नहीं जाएगा, जिसकी वजह से ये ख़राब नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। आपको पता ही होगा मतलब पीसीबी में अगर पानी चला जाए तो क्या नुकसान हो सकता है। तो सबको अच्छे तरीके से क्लीनिंग कर दूंगा, है ना दोस्तों। तो दोस्तों कूलिंग कॉइल तो साफ़ हो गया, अब कंडेंसर को क्लीन कर दूंगा, ठीक है। क्लीन करने के बाद एसी को खड़ा करूंगा, फिर उसके बाद मैं इसकी धुलाई करूंगा। तो कंडेंसर अच्छी तरीके से धुल गया है, ठीक है। तो इसका फर्श भी धो दिया दोस्तों, जो नीचे कैबिनेट होता है उसको धो दिया है, और कूलिंग कॉइल धो दिया, कंडेंसर धो दिया। अब मैं इसको खड़ा करूंगा, ठीक है। तो खड़ा हो चुका है, ये देखिए।
मैं पीसीबी थोड़ा पकड़ लेता हूँ इसको। तो तो दोस्तों इसके अलावा इसका जो कवर होता है फिल्टर, उसको मैं क्लीन कर दूंगा, ग्रिल कवर क्लीन कर दूंगा। तो फिल्टर इसको पहले साफ़ कर लेता हूँ मैं अच्छी तरीके से, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पर ये ग्रिल है, इसको भी धोना है, ठीक है। और मतलब ये एसी धुल चुका है और बाल्टी भी देख सकते हैं। और ये देखिए ये जेट पंप से मैं सर्विस कर रहा हूँ, तो पानी कम है तो मैं चला देता हूँ ज़रा इसको। ये पाइप मुड़ा रहता है दोस्तों, क्या होता है ना, प्रेशर सही से देता है नहीं मशीन, तो इस पाइप पर बार बार ध्यान देने के लिए सही रहेगा, प्रेशर सही से नहीं बनाता है मशीन फिर। तो फिल्टर धुल चुका है दोस्तों, अब मैं ये कवर दूंगा इसको, ये कवर धुल जाएगा, ठीक है दोस्तों। अच्छे से क्लीन करेंगे, ठीक है, जिसकी वजह से एसी क्या है ना, बिजली कम लेता है, सर्विस करने का बहुत फ़ायदा होता है। और वाटर सर्विस तो और अच्छा होता है, क्योंकि दोस्तों जितना भी मट्टी वट्टी सब बाहर निकाल देता है, ठीक है, क्योंकि मट्टी जंग खा जाएगा दोस्तों अगर उसमें लगा रहेगा तो। ये ग्रिल है दोस्तों, ये ग्रिल भी धुलवा देता हूँ, तो धुल चुका है ये। तो दोस्तों देखिए इसका जो ग्रिल कवर है वो भी अच्छे तरीके से धुल चुका है, ठीक है। और मतलब क्या करेंगे हम, इसको पलट कर धो लेंगे और धोने के बाद क्या होगा दोस्तों, एसी को ले जाएंगे और विंडो में लगाएंगे, ठीक है, यानी खिड़की में लगा देंगे। तो इसको बंद कर दिया हूँ मैं। तो चलिए अब मैं एसी को ले जाता हूँ और लगाता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों इसमें क्या पानी वानी, उसको थोड़ा पानी वानी निकाल लूँगा। और जो पीसीबी निकाला था मैंने, वो पीसीबी वापस उसका पन्नी निकाल दूंगा, पन्नी, ठीक है। तो चलिए पन्नी निकालते हैं दोस्तों। पन्नी याद से लगा लेना, आपको पता है दोस्तों इन्वर्टर पीसीबी है, गड़बड़ हो जाएगा तो दोस्तों आपका कस्टमर भी आप पे बहुत गुस्सा होगा, आपका नुकसान भी हो जाएगा, ठीक है। ये नया एसी है वो भी बिल्कुल वोल्टास कंपनी का है ये। दोस्तों वीडियो अच्छा हो तो वीडियो को लाइक कर दो और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो दोस्तों, क्योंकि दोस्तों मुझे आप लोग सपोर्ट चाहिए, सपोर्ट मिलेगा तो और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाऊंगा आप सभी के लिए। तो मैंने टोटल दो पन्नी लगाया था इसमें, ठीक है। तो एक निकल चुका है, ये दूसरा पन्नी है। इसको निकालने के बाद दोस्तों जो चार पेच है उसको भी मिलना लगवा दूंगा, ठीक है। तो देख सकते हैं पीसीबी निकल गया इसका, और इसको वापस चार पेच इसका जो होगा दोस्तों उसको मैं लगा दूंगा दोबारा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए मैं विंडो में लगा दिया हूँ इसका इन्वर्टर विंडो एसी जो था मैं लगा चुका हूँ इसमें, और ये कवर धो दिया मैंने इसका, देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, कितना अच्छे तरीके से क्लीन हुआ। तो ये मैं ग्रिल देता हूँ और ये लगा देगा इसको।
ठीक है दोस्तों, तो इसी प्रकार से आपको विंडो एसी जो इन्वर्टर वाला होगा उसको सर्विस करना है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ वीडियो आप अच्छी तरीके से समझ चुके होंगे कि किस तरह से विंडो एसी की सर्विस करना है जो इन्वर्टर होगा। ठीक है दोस्तों, कोई रिस्क नहीं लेना है दोस्तों इसमें, क्योंकि आप जब जानते ही हैं इन्वर्टर पीसीबी कितना महंगा रिपेयर होता है, इसका कॉस्ट ज़्यादा होता है। तो सब कुछ को अच्छे तरीके से क्लीन करके मैं लगा दूंगा और एसी को दोबारा चालू करूंगा दोस्तों। एसी में गैस वैस सब कुछ फुल है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं एक और वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कर दियो और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, और भी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए।